इस Video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका हॉरोस्कोप Libra Ascendant का है तो आपको किस तरह के Businesses नहीं करने चाहिए। अगर आप ऑलरेडी उस Business में हैं जो कि आपको नहीं करना चाहिए और प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो उसके लिए आप मुझे 9878904347 पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Business मॉडल और स्ट्रेटजीज में चेंजेस लाकर आपके Business को ठीक किया जा सकता है। जिन Business सेक्टर्स में काफ़ी फ्रीक्वेंट चेंजेस होती हैं वो आप अवॉइड करें। आपका नेचुरल वर्किंग स्टाइल मून से रूल्ड है और मून को हम माइंड से रिलेट करते हैं। Libra Ascendant के लिए सबसे मुश्किल चीज ये होती है कि अपना माइंड किसी एक फोकस एरिया में लगा पाना। अगर Business में फ्रीक्वेंट चेंजेस होती रहेंगी तो आप किसी एक फोकस एरिया में सेटल नहीं हो पाएंगे और बार-बार अपने गोल्स और ऑब्जेक्टिव से भटकते रहेंगे। Libra Ascendant के लिए सैटर्न एक बेनिफिक प्लैनेट है, लेकिन फ्रीक्वेंट चेंजेस के कारण सैटर्न की एक डायरेक्शन में सेटल नहीं हो पाएगा, जो कि सैटर्न से रिजल्ट्स लेने की एक प्री कंडीशन है, इसलिए परेशानी में पड़ सकते हैं। कोई न्यू एज स्टार्टअप अगर अपने आपने लगाना है तो IT से रिलेटेड फील्ड में ना लगाएं। किसी न्यू आइडिया या कॉन्सेप्ट पर लगा सकते हैं नॉन IT field से। बाकी सभी सेक्टर्स में पूरे एस्ट्रोलॉजिकल कॉम्बिनेशंस के एनालिसिस के बाद ही एंटर करें। रिटेलिंग ओरिएंटेड Businesses आप अवॉइड करें। रिटेलिंग जैसे कि कोई स्टोर खोल लेना या फिर चेन ऑफ स्टोर्स। किसी भी Business में जिस Business फंक्शन पर आपने सबसे ज्यादा ध्यान देना है वो है सेल्स। अपने सेल्स ऑब्जेक्टिव क्लियरली डिफाइन करके चलें और अपने टीम मेंबर्स या स्टाफ मेंबर्स को भी क्लियरली कम्युनिकेट करके चलें, नहीं तो सेल्स में पीछे रह जाएंगे और सेल्स ही एक मात्र Business फंक्शन है जो कि रेवेन्यूज दिलाता है। रिलीजन और स्पिरिचुअलिटी से जुड़े ट्रेडिशनल Businesses में बिल्कुल ना जाएं। अगर करना ही है तो इनसे रिलेटेड कुछ नया आइडिया लेकर आएं और उसकी मार्केटिंग पर पूरा ध्यान लगाकर ही आगे बढ़ें। टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड Businesses मैंने Video में पहले भी बताया था कि अवॉइड करें। एक क्लैरिफिकेशन दे रहा हूं, आजकल टेक्नोलॉजी के बिना कोई भी Business करना असंभव है, इसलिए टोटल अवॉइड तो नहीं कर सकते। टेक्नोलॉजी का जिन Businesses में साइड रोल है वो कर सकते हैं। मेन प्रोडक्ट ही अगर आपका टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है तो फिर टेक्निकल ग्लिचेस या कोई और इश्यूज के कारण आप किसी ना किसी परेशानी में पड़ते रहेंगे। फार्मिंग सेक्टर्स में ना जाएं, लेकिन इससे रिलेटेड कोई ट्रेडिंग या कमीशन बनाने वाले अपॉर्चुनिटी हो तो कर सकते हैं। अगर आप किसी भी Business या प्रोफेशन में हैं और आपको प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो हम आपको Business और Astrology कंबाइंड कंसल्टेंसी के थ्रू इफेक्टिव सॉल्यूशंस दे सकते हैं। मेरा नाम Kujnish Vashisht है। आप मुझे 9878904347 पर कांटेक्ट कर सकते हैं। बिजी होने के कारण अगर फोन ना उठा पाऊँ तो WhatsApp मैसेज भी कर सकते हैं। अपने घर या ऑफिस में बैठे बैठे भी कंसल्टेशन ले सकते हैं। Astrology पर मेरे आर्टिकल्स पढ़ने के लिए मेरे ब्लॉग Management Astrology डॉट कॉम को ब्राउज करें। मेरा Video देखने के लिए धन्यवाद।